इस लेक्चर में हम रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार, इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे उत्क्रमणीय एवं अनुक्रमणीय अभिक्रियाएं, प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं, ऊष्माशोषी एवं ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं, ऑक्सीकरण एवं अपचयन अभिक्रियाएं, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम हम जो डिस्कस करने वाले हैं दैनिक जीवन में रासायनिक अभिक्रियाओं का उदाहरण, संक्षारण, ठीक है, लोहे, चांदी और तांबे में जिस प्रकार से होता है, और यहाँ पे विक्रय गंधिता, विक्रय गंधिता को रोकने का उपाय यहाँ पे हम देखेंगे, और यहाँ पे किण्वन यानी फर्मेंटेशन, ये सारे टॉपिक हम अभी डिस्कस करने वाले हैं।
Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Sarkar Study Waves Education में। आज के इस वीडियो हम MPPSC 2020 के पाठ्यक्रम के अंतर्गत जो सीरीज चल रही है उसको पूर्ण कराने की, उसके अंतर्गत हम आज पढ़ेंगे तृतीय प्रश्न पत्र सामान्य विज्ञान तीन यानी विज्ञान एवं तकनीकी का, जो जिसकी अवधि होती है तीन घंटे की। इस पेपर की अवधि तीन घंटे की होती है और पूर्णांक होते हैं इसमें तीन सौ, और आप इसको हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में दे सकते हैं। और हिंदी माध्यम में आप तक ये लेक्चर सीरीज मैं लेकर आ रहा हूँ। मेरा नाम है देवरत्न उइके और आप मुझे देव के नाम से जानते हैं। और मैं आपको बता दूं, इसमें विज्ञान तकनीकी में इकाई एक हम कंप्लीट कर चुके हैं, जो कि फिजिक्स से अंतर्गत है, ठीक है। भौतिक विज्ञान की जो इकाई एक है, हम इसके सारे लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं। कार्य बल, ऊर्जा, इकाई माप, दैनिक जीवन के उदाहरण, गति, वेग, त्वरण, ध्वनि, विद्युत, चुंबक, प्रकाश, ऊष्मा, ये सारे टॉपिक कवर हो चुके हैं। और इकाई दो में भी हम यहाँ से अम्ल, क्षार, लवण, पीएच मान से ऊपर सारे टॉपिक जो भी है, परमाणु, परमाणु संरचना, संयोजकता, बंध, परमाणु संलयन, विखंडन, धातुएं, पदार्थ, अधातुएं और सारणी, ये तत्व, यौगिक मिश्रण, ये सारे टॉपिक हम हम कवर कर चुके हैं। यदि आप इन सारे लेक्चर्स को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दी गई है, आप उस लिंक की सहायता से इन सारे लेक्चर्स का आनंद ले सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, इसमें कुछ लेक्चर्स मेंबर ओनली है, ठीक है, मेंबर ओनली है, यानी जो जो लोग आ, इस चैनल से ज्वाइन हुए हैं, इस चैनल में ज्वाइन हुए हैं, मेंबर बने हैं, उन्हीं को यहाँ पे वो वो लेक्चर देखने को मिलेंगे। और बाकी जो कुछ लेक्चर है आप जो फ्री वाले हैं आप उन्हें देख सकते हैं। बाकी जो मेंबर वाले लेक्चर है आप उन्हें पेड करके देखेंगे, यानी मेंबरशिप लेकर आप देखेंगे, ठीक है। पेड करने का मतलब यहाँ पे मेंबरशिप आप लेंगे चैनल की, तब जाके आपको वो लेक्चर देखेंगे। तो अभी जो हम पढ़ने वाले हैं वो है यहाँ पे भौतिक एवं और रासायनिक परिवर्तन, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन या फिर भौतिक और रासायनिक परिवर्तन इसे बोल सकते हैं, ठीक है। ये हम अभी पढ़ने वाले। इस लेक्चर में हम रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार, इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे उत्क्रमणीय एवं अनुक्रमणीय अभिक्रियाएं, प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं, ऊष्माशोषी एवं ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं, ऑक्सीकरण एवं अपचयन अभिक्रियाएं, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम हम जो डिस्कस करने वाले हैं दैनिक जीवन में रासायनिक अभिक्रियाओं का उदाहरण, संक्षारण, ठीक है, लोहे, चांदी और तांबे में जिस प्रकार से होता है, और यहाँ पे विक्रय गंधिता, विक्रय गंधिता को रोकने का उपाय यहाँ पे हम देखेंगे, और यहाँ पे किण्वन यानी फर्मेंटेशन, ये सारे टॉपिक हम अभी डिस्कस करने वाले हैं।
यदि आप MPPSC और Vyapam संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लेकर आया है फ्री लाइव क्लास और फ्री लाइव टेस्ट। इसमें आपको इंस्टॉल करना होगा Unacademy का ऐप और आप लॉगिन होंगे अपने फ़ोन नंबर से या फिर ईमेल आईडी से। इसके बाद आपको गोल चूज करना होगा MPPSC और Vyapam, और फिर आपको स्पेशल क्लासेस यहाँ पे मिलने लगेगी और यहाँ पे enroll to free live class and get notification to attend them. इस प्रकार आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन भी इसके मिलने लगेंगे जो फ्री लाइव क्लास है उसके। आपको इसमें मौका क्या मिलेगा, आपको इसमें अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी मिलेगी इंटरेक्ट और लर्न करने की, किससे, टॉप एजुकेटर से जो कि एमपी के हैं। और फ्री लाइव क्लास के बारे में आपको बताऊं तो ये एक प्रकार का डेमो क्लास है, इसमें आप इंटरेक्ट और लर्न करते हैं लाइव क्लास में और आप, आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं पोल्स को और डाउनलोड कर सकते हैं नोट्स को, ठीक है। फ्री लाइव टेस्ट में आपको क्या मिलेगा, फ्री लाइव टेस्ट में ये ऑनलाइन लाइव टेस्ट होगा, इसमें आपका स्कोर हर टेस्ट के बाद बता दिया जाएगा और इसमें जो पेपर एनालिसिस होगा वो फ्री लाइव क्लास में होगा, ठीक है। इसके साथ ही आप अपने अटेम्प्ट जो है वो पोल अटेम्प्ट कर सकते हैं, लाइव चैट कर सकते हैं, हम डाउट्स वगैरह पूछ सकते हैं, क्वेश्चंस वगैरह यहाँ पर डाल सकते हैं, या फिर आपको इमेज पहुँचानी है क्वेश्चन के फॉर्मेट तो आप इमेज को अटैच करके यहाँ पहुँचा सकते हैं और PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं जो लेक्चर है उससे संबंधित। फ्री लाइव टेस्ट में और क्या फीचर आपको मिलेंगे, यहाँ पे मिलेगा आपको सॉल्यूशन को व्यू करने का मौका और साथ ही साथ आप इसमें एनरोल होंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलते जाएंगे जो भी इसमें नए अपडेट्स आएंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं यहाँ पे MPPSC की T20 सीरीज चलाई जाती है, यानी 20 मिनट में 20 क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं, इनको आपको अटेंड करना होता है और इसके आंसर इसके बाद बताए जाते हैं। और इस प्रकार यहाँ पे और जो एग्जामिनेशन है जैसे MPPSC, MP police constable, MP SI और एमपी जेल प्रहरी, इससे संबंधित भी यहाँ पे टेस्ट सीरीज चलाई जाती है। फ्री क्लास और प्लस क्लास में क्या फ़र्क है, यहाँ पे syllabus, practice test, PDF notes और डाउट सॉल्यूशन यहाँ पे लिमिटेड हो जाते हैं। और यहाँ पे यदि आप इसका प्लस subscription लेंगे तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको अनलिमिटेड मिलेंगी। और अभी Current Affairs Magazine यहाँ पे लाई जा रही है Unacademy के द्वारा, इसका नाम है वर्चस्व, और ये आपको मिलेगी प्लस subscription के साथ। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये मिल रहा है प्रैक्टिस क्वेश्चन सेक्शन, ये अभी जो नया फीचर है इसके अंतर्गत वो मिल रहा है। और ये आपके पसंदीदा बैच आप चुन सकते हैं, जिस भी बैच में आपको एनरोल होना है, या आपके बहुत सारे बैच यहाँ पे दिए गए हैं जिससे जिससे आपको एनरोल होना आप हो सकते हैं, ठीक है। और यदि आपको इन प्लस subscription में डिस्काउंट चाहिए तो आपको प्रोमो कोड यूज़ करना होगा sarkar10, sarkar10 promo code use कीजिए और अपना जो डिस्काउंट है वो यहाँ पे लीजिए और अपना subscription या एनरोलमेंट है वो यहाँ पे सुनिश्चित कीजिए। रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार के अंतर्गत हम पढ़ेंगे आज उत्क्रमणीय एवं अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया, ऊष्मा शोषी एवं ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, ऑक्सीकरण एवं अपचयन अभिक्रियाएं, ठीक है। ये चार अभिक्रियाएं को अभिक्रियाओं के प्रकार हम डिस्कस करने वाले हैं। इनको इंग्लिश में क्या बोलेंगे मैं आपको बता दूं, types of reaction, types of chemical reaction, reversible and irreversible reactions, फोटोकेमिकल रिएक्शन और endothermic and exothermic reaction, oxidation and reduction reaction. ये चारों रिएक्शन, टाइप्स ऑफ रिएक्शन यहाँ अभी अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो इससे पहले की चार जो प्रकार है यानी फोर टाइप्स है इसके क्या केमिकल रिएक्शन के, यानी संयोजन अभिक्रिया, वियोजन वियोजन अथवा अपघटन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया और पुनर्विन्यास अभिक्रिया, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, अभी के टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं जो कि पाँचवें नंबर का है, यह है उत्क्रमणीय एवं अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं, रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल रिएक्शंस। उत्क्रमणीयता या उत्क्रमणीय का शाब्दिक अर्थ है जिसे उल्टा किया जा सके। ये कोई व्यक्ति खड़ा है, इसको यहाँ पे उल्टा उल्टा किया जा सके, क्या ऐसा मानेंगे इसको? नहीं, ये गलत है। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं करना है, किसी व्यक्ति को उल्टा नहीं करना है, उसको उत्क्रमणीयता की अभिक्रिया में यहाँ फिट नहीं करना है, ऐसा कुछ नहीं करना है। ठीक है, <laughs> मैं बताता हूँ आपको यहाँ पे क्या क्या होती है उत्क्रमणीय उत्क्रमणीय अभिक्रिया। यहाँ पे यहाँ पे ये होती है वह रासायनिक अभिक्रिया जो दोनों दिशाओं में संपन्न होती है। ठीक है, दोनों दिशाओं मतलब जैसे मान लीजिए ये यहाँ पे है अभिकारक, ठीक है, अभिकारक है, यहाँ पे दो या दो से अधिक अभिकारक मिलके उत्पाद बनाते हैं। ठीक है, ये हमने पढ़ा अभी तक जो रासायनिक समीकरण होते हैं, जो अभिक्रियाएं होती है इसमें, यहाँ पे अभिकारक मिलके बनाते हैं उत्पाद। लेकिन यहाँ पे उत्क्रमणीय उत्क्रमणीय अभिक्रिया में यहाँ पे हम ये देखेंगे कि जो उत्पाद है वापस से अभिकारक का निर्माण करेंगे। ठीक है, उत्पाद जो बने हैं अभिकारक में मिलकर बनेंगे उत्पाद, फिर उत्पाद वापस से अभिकारकों का निर्माण करेंगे। यहाँ पे ये होने वाला है उत्क्रमणीय उत्क्रमणीय अभिक्रियाओं में। ठीक है, अर्थात परस्पर जो अभिकारक है परस्पर अंतरक्रिया करके उत्पादों का निर्माण करते हैं और उत्पाद परस्पर अंतरक्रिया करके पुनः अभिकारकों का निर्माण करते हैं। ठीक है, ये है अभिकारक, ये है उत्पाद। ठीक है, यहाँ ये गए, फिर वापस से ये वाली कंडीशन हमको मिलेगी। ठीक है, इस उत्क्रमणीयता वाली कंडीशन में हम ये देखेंगे। इस अभिक्रिया को दो विपरीत एवं आधे तीरों के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, ये इसकी विशेषता होती है, आप इसको देखकर भी समझ सकते हैं। यदि कोई रासायनिक समीकरण लिखा है यहाँ पे तो इस प्रकार का एक चिन्ह बना है, ये वाला चिन्ह। ठीक है, कैसा, हाफ तीर एक साइड और दूसरे साइड आधा तीर। ठीक है, आधा तीर एक साइड और आधा तीर एक साइड, तो ये हो जाएगी उत्क्रमणीय अभिक्रिया। उत्क्रमणीय अभिक्रिया को पहचानने का ये चिन्ह होता है। ठीक है, और इसको इसके द्वारा दर्शाते हैं। यहाँ पर देखेंगे हम उत्क्रमणीय उत्क्रमणीय अभिक्रियाएं, यहाँ पे नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की यहाँ पे परस्पर क्रिया कराए तो ये बना अमोनिया टू अमोनिया। ठीक है, यहाँ पे हम इसको बैलेंस करेंगे, थ्री एच टू और टू या एन एच थ्री यहाँ पे बना। ठीक है, ये है अभिकारक और ये है उत्पाद। ठीक है, अब यहाँ पे वापस से वापस से हम इसको इसमें रिवर्स इसको पा सकते हैं, यानी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को वापस इसमें हम हम ले सकते हैं। इसमें जो अभिक्रिया होगी इसको वापस हम यहाँ पे ले सकते हैं। ठीक है, तो ये इस प्रकार ये होगी क्या, वापस से, ठीक है, वापस से ये आ गई, ये अभिकारक बने उत्पाद में, फिर उत्पाद वापस से अभिकारक में परिवर्तित हो जाते हैं, यानी जो इनकी परिभाषा यहाँ पे चेंज हो जाती है, ठीक है। जो उत्पाद रहेगा सेकंड कंडीशन में बन जाएगा अभिकारक, अभिकारक, समझ में आ रहा है क्या? क्या आपको बताऊं कि जो आगे जो किस प्रकार होगी, ये देखिए, ये बने, ये है अभिकारक, ये हो गया उत्पाद, ठीक है। समझने का प्रयास करना, हालांकि अभी तक तो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन इसको थोड़ा नेक्स्ट लेवल पे मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ये हो गया अभिकारक, ये हो गया उत्पाद, ठीक है। अब यहाँ पे जो उत्पाद रहेगा वो बनेगा अभिकारक, ठीक है, अभिकारक से फिर, फिर बनेगा उत्पाद। तो जो, जो पहली कंडीशन सेटिस्फाई कर चुका है, यानी जो अभिकारक है उत्पाद बन चुका है, अभिकारक से उत्पाद बन चुके हैं, उत्पाद उत, जो उत्पाद है फिर से अभिकारक की भूमिका यहाँ पे निभाएंगे, फिर से उत्पाद बनाएंगे, यानी अभिकारक उत्पाद अभिकारक उत्पाद, ये दोनों जो चेंज हो चेंज होते रहेंगे, ठीक है। इसी को हम यहाँ पे उत्क्रमणीय अभिक्रिया के अंतर्गत समझते हैं, ठीक है। यही होती है उत्क्रमणीय उत्क्रमणीय अभिक्रिया, ठीक है, जिसको वापस उसी दिशा, वापस विपरीत दिशा में, जिस दिशा में, जैसे ये दिशा में आए तो वापस उस उस दिशा में हम वापस उसके विपरीत दिशा में, ये एक दिशा हो गई, उसके विपरीत दिशा में हम इसको प्राप्त कर सकते हैं, ये होती है उत्क्रमणीय अभिक्रिया, ठीक है। परिभाषा यहाँ पे मैंने आपको बता दिया और समझा कर भी आपको मैंने बता दिया, ठीक है। यहाँ पे दूसरी दूसरा एग्जांपल है, ये दूसरी दूसरी रासायनिक अभिक्रिया यहाँ पे दी गई है, एन एच फोर सी एल यानी अमोनियम क्लोराइड यहाँ पे दिए गए हैं, इससे बनेगा एन एच थ्री और एच सी एल, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड यहाँ पे बना, यहाँ पे है पहली कंडीशन में, ये अभिकारक का काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे फिर ये बना क्या, उत्पाद में बना एन एच थ्री यानी अमोनिया और एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ये बना, ठीक है, ये हो गया उत्पाद, ठीक है। अब वापस से इसको हम इसको प्राप्त कर सकते हैं, किसको, अमोनियम क्लोराइड को, एन एच फोर सी एल को, ठीक है। तो यहाँ पे इस कंडीशन में जब ये आएगा तो ये ये कहलाएगा अभिकारक, ठीक है, ये अभिकारक कहलाएगा, फिर ये कहलाएगा क्या, उत्पाद, ठीक है। यानी अभिकारक को उत्पाद में और उत्पाद को अभिकारक वापस हम प्राप्त कर सकते हैं, तो ये होगी उत्क्रमणीयता यानी उत्क्रमणीय अभिक्रिया, ठीक है। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं रिवर्सिबल रिएक्शन, रिवर्सिबल रिएक्शन, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अनुक्रमणीय अनुक्रमणीय अभिक्रिया को और हम यहाँ पे देखेंगे तो अनुक्रमणीय का शाब्दिक अर्थ है जिसे उल्टा ना किया जा सके, ठीक है। ये लोटा है, लोटा को हम उल्टा नहीं कर पाएंगे, ठीक है, <laughs> ऐसा कुछ नहीं है, आ, आपको आपको याद रहे इसलिए मैं बता रहा हूँ। ये, ये जो उटपटांग के उटपटांग टाइप से जो एग्जांपल है, ताकि आप याद कर सके कि उल्टा ना की, किया जा सके, तो आपके माइंड में एकदम से आएगा कि लोटा को उल्टा ना किया जा सके, इस प्रकार से मैंने आपको बताया था, तो आप जल्दी से इसको याद याद रख पाएंगे, ठीक है। वह रासायनिक अभिक्रिया, इसकी हम परिभाषा पढ़ रहे हैं, ठीक है। वह रासायनिक अभिक्रिया जो एक दिशीय यानी यूनिडायरेक्शनल होती है अनुक्रमणीय अभिक्रिया कहलाती है। अर्थात इस अभिक्रिया में अभिकारक परस्पर अंतरक्रिया करके उत्पादों का निर्माण कर सकते हैं, परंतु उत्पाद पुनः अभिकारकों में परिवर्तित नहीं हो सकते।
ठीक है, जैसा कि यहाँ पे हो रहा था, ये दोनों इंटरचेंजेबल थे, ठीक है, ये अभिकारक थे, अभिकारक बन जा रहे थे उत्पाद, उत्पाद फिर से बन जा रहे थे अभिकारक, ठीक है, ये हो जा रहे थे। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अभिकारक उत्पाद तो बन जाएंगे, लेकिन उत्पाद से वापस फिर फिर हमको अभिकारक वापस से हम अभिकारक को नहीं ला पाएंगे, ठीक है। तो ये होगी अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। यहाँ पे देखते हैं इसका एग्जाम्पल, जैसे सोडियम और जल, सोडियम और जल की अभिक्रिया कराएंगे तो हमें मिलेगा सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस, ठीक है, हाइड्रोजन गैस यहाँ पे मिलेगी। तो यहाँ पे हम वापस से यदि हम इसको प्राप्त करना चाहेंगे, सोडियम और जल प्राप्त करना चाहेंगे, तो ये हमें नहीं मिल पाएगा, यानी ये हो, ये हो जाएगी अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, ठीक है। यहाँ पे ये बैलेंसिंग के लिए यहाँ पे लगा दिए गए हैं, नंबरिंग कर दी गई, two N A, two H two O, two N A O H और H two, H two S, ठीक है। इस प्रकार से इसकी बैलेंसिंग यहाँ पे हो गई, यानी ये संतुलित समीकरण इसको बना दिया, संतुलित रासायनिक समीकरण इसको बना दिया है। दूसरा एग्जाम्पल है यहाँ पे मीथेन और ऑक्सीजन का, ठीक है। मीथेन और ऑक्सीजन ये दोनों, इन दोनों की आप परस्पर क्रिया कराएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम ये उत्पाद हमको मिलने के बाद हम वापस से इन अभिकारकों को प्राप्त नहीं कर पाएंगे, इसलिए इसको बोलेंगे हम अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, यानी ये, ये होगी यूनिडायरेक्शनल, ये एक दि, एक दिशीय, एक दिशीय अभिक्रिया होती है, ठीक है। यहाँ पे बैलेंसिंग के लिए यहाँ पे टू ओ टू लगा दिए हैं, ओ टू के सामने टू लगा दिए हैं और यहाँ पे एच टू ओ के सामने टू लगा दिए हैं। तो यहाँ पे ये जो सभी तत्वों के परमाणु हैं इनकी संख्या बराबर हो गई है, तो यहाँ पे ये, ये हो जाएगी संतुलित रासायनिक, संतुलित रासायनिक समीकरण ये बन जाएगा, ठीक है। संतुलित रासायनिक समीकरण जो लोग पहली बार देख रहे हैं मैं उनको बता दूं कि पहले पिछले टॉपिक्स में हम कवर कर चुके हैं, आप उन टॉपिक्स को जरूर जाकर देखिए, ठीक है, तब जाकर आपको समझ में आएगा। यहाँ पे ये होता है, फिर मैं आपको थोड़ा बहुत बता दूँ कि तत्वों के जो परमाणु रहते हैं उनकी संख्या यहाँ पे समान की जाती है संतुलित रासायनिक समीकरण बनाने के लिए, क्योंकि द्रव्यमान संरक्षण का नियम हमें यहाँ पे फॉलो करना होता है, ठीक है। यहाँ पे टू ओ टू है, ये है, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की संख्या यहाँ पे है चार, यहाँ पे भी यहाँ पे भी है दो और ये हो जाएगी यहाँ पे दो चार, ठीक है। ये, ये सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा तो बहुत लंबा लेक्चर चले जाएगा, हम आगे बढ़ेंगे। आपको यदि ये, ये सारी चीज़ें देखना तो आप पिछले टॉपिक्स में आप देख सकते हैं। अगला है प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है, जो कि बहुत ही व्यवहारिक होती है और हम इसे डेली लाइफ में देख, देखते हैं, बहुत ही मतलब डेली हम इसे देख सकते हैं। ये, ये जो पेड़ पौधे अपना जो भोजन बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण की सहायता से, प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया होती है, यही इसका प्रकार होता है प्रकाश रासायनिक, रासायनिक अभिक्रिया का, ठीक है। हम बनते हुए तो नहीं, नहीं देखते कि कैसे बन रहा है, लेकिन हम ये देखते हैं कि इसमें हमको पता है कि इसमें प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया होती है, ठीक है। जैसे कि ये मेरे पीछे आपको, आपको पौधे देखने को मिल रहे होंगे, तो इन पौधों में अभी प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया हो रही है, ये अपना भोजन बना रहे हैं, ठीक है, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में।
पढ़ेंगे इसके बारे में। वे रासायनिक अभिक्रियाएं जो सूर्य के प्रकाश यानी सनलाइट की उपस्थिति में संपन्न होती है, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। क्या कंडीशन है इसकी? वे रासायनिक अभिक्रिया जो सूर्य के प्रकाश यानी सनलाइट की उपस्थिति में संपन्न होती है, वे कहलाएगी प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं, ठीक है। इन अभिक्रियाओं में प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है। इसमें क्या होगा? प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होगा, यानी सन से जो सन से जो लाइट आ रहा है वो उस लाइट को, ये ये जो मैं आपको पेड़ पौधे का एग्जांपल दे रहा हूँ, तो ये पेड़ पौधे जो रहेंगे वो इसको एब्जॉर्ब करेंगे, यानी इसको शोषित करेंगे, अपने अं, अपने अंदर लेंगे, ठीक है, इसका शोषण करेंगे, अवशोषण करेंगे, ठीक, अवशोषण करेंगे, अपने अंदर लेंगे। तो इससे इन अभिक्रियाओं में जो प्रकाश ऊर्जा रहती है वो उनका अवशोषण होता है और हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण यानी फोटो फोटोसिंथेसिस की क्रिया प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया का सर्वप्रमुख उदाहरण है, जैसा कि हम बात कर चुके हैं, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण की रिएक्शन यहाँ पे दी गई है, यहाँ पे CO2 है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल यहाँ पे मिले सूर्य के प्रकाश में, यहाँ पे ये ये अभिक्रिया हुई, यहाँ पे बना ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन, ठीक है। इसके बाद इसको संतुलित बनाने के लिए यहाँ पे नंबरिंग यहाँ पे हो चुकी है, आप ये देख सकते हैं, ठीक है। Six C O two twelve H two O यहाँ पे बनेगा, फिर six C six H twelve O six ये है ग्लूकोज बनता है यहाँ पे, और सिक्स एच टू ओ यहाँ पे जल, और ये है ऑक्सीजन सिक्स ओ टू। इस प्रकार की यहाँ पे प्रकाश जो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया है उसका एग्जांपल हमने यहाँ पे देखा, प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया, ठीक है, जो पेड़ पौधे अपना भोजन जिससे बनाते हैं। ये बहुत ही व्यवहारिक व्यवहारिक एग्जाम्पल हमने देख चुके हैं, सर्वप्रमुख एग्जाम्पल भी है ये, ठीक है। अगला है ऊष्मा शोषी एवं ऊष्मा क्षेपी अभिक्रियाएं, यानी endothermic and exothermic reaction English में से बोलेंगे। पढ़ेंगे इसकी परिभाषा, ऐसी रासायनिक अभिक्रियाएं जिनमें ऊर्जा या ऊष्मा ऊर्जा या ऊष्मा का अवशोषण यानी एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी होता है, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहलाती है। जिसमें ऊष्मा, जैसे किसी पिंड से ऊष्मा आ रही है, ठीक है, तो ये जो दूसरा पिंड है उस उसकी ऊष्मा अपने अंदर ले लेगा, इसको बोलेंगे ऊष्मा शोषी अभिक्रियाएं, ठीक है। इसकी परिभाषा हमने देखे, रासायनिक जो केमिकल जो केमिस्ट्री की लैंग्वेज है उसमें, यानी रसायन की लैंग्वेज है उसमें ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें ऊष्मा या ऊष्मा या ऊर्जा का अवशोषण यानी एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी होता है, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। इसके विपरीत वे अभिक्रियाएं जिनमें ऊष्मा या ऊर्जा मुक्त होती है, ऊष्मा निकलती है, एनर्जी रिलीज होती है, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। इन, इनके एग्जाम्पल मैंने आपको बताऊंगा तो आप और अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे इसे, ठीक है। बर्फ का पिघलना, बर्फ पिघलेगी कब? मान लीजिए बर्फ है, ठीक है, बर्फ कब कब पिघलेगी? जब जब इसको हीट दिया जाएगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे हम आ, किसी गैस चैम्बर से यहाँ पे हम इसको हीट दे रहे हैं, गैस चूल्हे से इसको हीट दे रहे हैं, ठीक है, तो ये पिघलेगी, यानी यहाँ पे ये है गैस इसको दी जा रही है, यानी ऊष्मा इसको दी जा रही है, ऊष्मा को इसने एब्जॉर्ब किया, एब्जॉर्ब करने के बाद ये पिघल रहा है, तो ये क्या हुआ, ऊष्मा एब्जॉर्ब किया यानी ऊष्मा इसने लिए, यानी ऊष्मा का अवशोषण किया, तो अवशोषण यदि हो रहा है यहाँ पे तो ये ऊष्मा शोषी अभिक्रिया होगी, ठीक है, क्या होगी, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, यानी ऊष्मा को अपने अंदर ले रहा है, तो ये बर्फ क्या होगी, ऊष्मा को अपना, अपने अंदर लेगी और ये पिघलेगी, तो ये हो जाएगी ऊष्मा शोषी अभिक्रियाएं। ठीक है, अभिक्रियाओं के अंतर्गत ये एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक है, जल का वाष्पीकरण, ये किसी बीकर या फिर पात्र में यहाँ पे जल भरा हुआ है, इसका वाष्पीकरण कब होगा, जब इसमें हीट दिया जाएगा। ठीक है, इसको गर्म किया जाएगा, इसमें गर्म करेंगे, इसकी जो हीट रहेगी वो इसमें जाएगी, यानी ऊष्मा जो रहेगी, यानी ऊर्जा, ऊष्मा या फिर ऊर्जा जो रहेगी इसमें जाएगी, जल के, जल के यहाँ पे, जल के अणुओं में। ठीक है, तो यहाँ से ऊष्मा इसमें गई, तो यहाँ पे जल का वाष्पीकरण होगा, तो यहाँ पे ऊष्मा अवशोषित करेगा क्या, जल, तो यहाँ पे ये हो जाएगा ऊष्मा शोषी अभिक्रिया का उदाहरण, ऊष्मा शोषी अभिक्रियाओं का ये उदाहरण हो गया दूसरे नंबर का। अब हम तीसरा एग्जाम्पल यहाँ पे देखते हैं, ठोस लवणों का पिघलना। ठोस लवण भी ऊष्मा शोषी अभिक्रियाओं के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इसमें भी ऊष्मा, ऊष्मा यहाँ पे अवशोषित की जाती है, तब ये, तब ये अपनी रिएक्शन करते हैं, इसलिए ये होगी ऊष्मा शोषी अभिक्रियाएं। ठीक है, अगला है ऊष्मा क्षेपी अभिक्रियाएं। क्षेपी मतलब जिसमें ऊष्माएं निकलती हैं। ठीक है, जैसे हम दहन करते हैं, ठीक है, दहन या किसी, दहन मतलब किसी चीज़ को जला रहे हैं, जैसे हम आ, कोयला जला रहे हैं, पेट्रोलियम जला रहे हैं, काष्ठ यानी वुड यहाँ पे जला रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होती है, ऊष्मा निकलती है। ठीक है, दहन कर रहे हैं किसी भी चीज़ को तो वहाँ पे ऊष्मा निकलेगी, ये होगी ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया। मान लीजिए यहाँ पे आप अभी ठंड का मौसम चल रहा है, तो ठंड के मौसम में आपको अपने हाथ को गर्म करना है, तो आप किसी मान लीजिए लकड़ी वगैरह जल रही है, तो वहाँ पे आप अपने हाथ लेके जाएंगे थोड़ा दूर से, तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, ऊष्मा, जो ऊष्मा यहाँ से निकल रही है, ठीक है, जो ऊष्मा क्षेपी, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया यहाँ से हो रही है, यानी ऊष्मा जो निकल रही है उसको आप एब्जॉर्ब करेंगे, यानी ये वाली कंडीशन में आप देखिए यहाँ पे ऊष्मा निकल रही है, ठीक है, लकड़ियाँ जल रही है तो वहाँ पे, वहाँ पे ऊष्मा निकल रही है, यहाँ पे दहन हो रहा है, ठीक है, दहन हो रहा है, तो यहाँ पे इस वाली कंडीशन में क्या होगा, दहन में होगा, दहन में होगा ऊष्मा, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, यानी वहाँ पे ऊष्मा निकलेगी, तो उसको बोलेंगे ऊष्मा क्षेपी अभिक्रियाओं के एग्जाम्पल। ठीक है, पेट्रोलियम में भी यही होता है, जब हम वाहन वगैरह चलाते हैं तो यहाँ पे ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया होती है, और लकड़ी वगैरह एग्जाम्पल हमने देख ली, कोयले में भी यही होता है, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया होती है, यानी कोयले से हीट निकलती है, वो हो जाएगी ऊष्मा क्षेपी का उदाहरण। ठीक है, लोहे में जंग लगना, ये भी ऊष्मा, ऊष्मा क्षेपी का उदाहरण। ठीक है, कार्बन एवं ऑक्सीजन के संयोग से कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण, इसके अंतर्गत भी, इसके अंतर्गत भी ऊर्जा निकलती है, तो ये हो जाएगी ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण। और ये है कैल्शियम ऑक्साइड एवं जल से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण, इसमें भी होगा, उसमें भी ऊष्मा निकलेगी, ऊष्मा रिलीज होगी, यानी हीट यहाँ पे, हीट या फिर ऊष्मा यहाँ पे रिलीज होगी, तो ये हो जाएगी ऊष्मा क्षेपी अभिक्रियाओं के उदाहरण। ठीक है, I hope आपको ये ऊष्मा शोषी एवं ऊष्मा क्षेपी अभिक्रियाएं यानी एंडोथर्मिक एंड एक्सोथर्मिक रिएक्शन समझ में आ गई होगी। ठीक है, अगला है ऑक्सीकरण एवं अपचयन रिएक्शन या अभिक्रियाएं। ठीक है, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन।
वह अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि हो अथवा इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो, इलेक्ट्रॉन की कमी हो, ऑक्सीजन की वृद्धि हो या इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो, तो उसे ऑक्सीकरण अथवा अपचयन, उपचयन, सॉरी ऑक्सीकरण अथवा उपचयन, उपचयन, ऑक्सीकरण अथवा उपचयन कहा जाता है। ठीक है, एक कंडीशन आप याद रख लीजिए, इसके विपरीत हो जाएगी अपचयन वाली कंडीशन। ठीक है, उपचयन या फिर ऑक्सीकरण आप याद रख लीजिए, तो इसका जस्ट विपरीत जो जो होगी वो हो जाएगी अपचयन अभिक्रिया। ठीक है, इसके विपरीत यदि किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की कमी हो अथवा इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो तो इसे उस पदार्थ का अपचयन कहा जाता है। ठीक है, इसके विपरीत ये ये हो रही है जस्ट। ठीक है, तो आप एक याद रखिए, मैं आपको सलाह दूंगा कि आप एक याद रखिए, एक आपको याद रहेगा तो इसका जो अपोजिट जो होगी आप आप उसे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये ये दूसरी वाली अभिक्रिया, यानी हम ऑक्सीजन याद रख लेते हैं। ठीक, ऑक्सीजन हम याद रख लेते हैं तो इसके विपरीत यदि कंडीशन बनेगी तो होगी अपचयन। कौन सी होगी? अपचयन अभिक्रिया होगी। तो हम ऑक्सीजन यानी ऑक्सीकारक ऑक्सीकरण की कंडीशन में हम पता कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऑक्सीकरण से होगा लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होगा, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होगा, तो ये हो जाएगी ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण जो अभिक्रिया होगी उस उसके अंतर्गत होगा लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। और दूसरी कंडीशन होगी यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीजन में वृद्धि। ठीक है, ऑक्सीजन में यहाँ हो जाएगी वृद्धि, ऑक्सीजन में वृद्धि। ठीक है, ऑक्सीकरण यहाँ पे नाम से स्पष्ट है, आप ऑक्सीकरण यानी यहाँ पे आप ये ये याद रख लीजिए, ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीजन में वृद्धि होगी और ओ से हो जाएगा loss of electron, loss of electron. ठीक है, ओ से ऑक्सीजन की ओ से, ओ से क्या क्या याद आ रहा है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, ओ से होगा लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन और ऑक्सीजन, ओ से ऑक्सीजन की, की यहाँ पे यहाँ पे प्राप्ति हो रही है या, या फिर वृद्धि हो रही है, हम ये कह सकते हैं। ठीक है, आप एक याद रख, एक याद रखिए, दूसरी आपको अपने आप याद आ जाएगी। ठीक है, तो हम इसके बारे में देखते हैं एग्जाम्पल। यदि किसी अभिक्रिया में एक पदार्थ का ऑक्सीकरण हो रहा है यानी उपचयन हो रहा है तथा एक पदार्थ अपचयित हो रहा है, यदि एक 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 का ऑक्सीकरण हो रहा है और एक का उपचयन हो रहा है तो उसे ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रिया कहेंगे। ठीक है, ये दोनों एक साथ हो रही है तो इसे बोलेंगे रेडॉक्स रिएक्शन। क्या बोलेंगे? रेडॉक्स रिएक्शन, रेडॉक्स रिएक्शन। ठीक है, रेडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल हम यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे दोनों कंडीशन एक एक, एक साथ हो रही है, तो यहाँ पे देखेंगे पहले तो हम एक चीज़ को पकड़ेंगे, जैसे मैं, मैंने आपको बताया था ऑक्सीकरण को पकड़ेंगे। ठीक है, यानी उपचयन को हम पकड़ेंगे। उपचयन में क्या होता है, ओ, ओ से होगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की वृद्धि होगी, या फिर या फिर क्या कंडीशन बनेगी, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। तो यहाँ पे दो कंडीशन में से कोई एक जमेगी, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हाइड्रोजन वाली कंडीशन में देखिए एच टू में हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण यहाँ पे होगा, ऑक्सीकरण यहाँ पे होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या कंडीशन बोल रहे थे हमने, या तो ऑक्सीजन की ऑक्सीजन की वृद्धि होगी या फिर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगी, यानी इलेक्ट्रॉन कमी होगी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की वृद्धि हो रही, तो यहाँ पे ये हाइड्रोजन में ऑक्सीकरण की रिएक्शन यहाँ हमने यहाँ पे देख ली, ठीक है, हाइड्रोजन में ऑक्सीजन की रिएक्शन हमने यहाँ पे देख ली है। और इसके विपरीत हम देखेंगे, इसके विपरीत क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन ऑक्सीकरण में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की वृद्धि हो रही, लेकिन यहाँ पे अपचयन में क्या होगा, अपचयन यानी यहाँ पे जो दूसरी वाली दूसरी वाली रिएक्शन दूसरी वाली रिएक्शन को क्या बोलेंगे, दूसरी वाली को एक ही नाम यहाँ पे दिए गए अपचयन, ठीक है, तो अपचयन ही बोलेंगे यहाँ पे। अपचयन वाली कंडीशन में क्या होगा, इसके जस्ट विपरीत हो जाएगा, यहाँ पे ऑक्सीजन प्राप्त हो रहा है तो यहाँ पे चला जाएगा, और इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑक्सीजन जा रहा है, यहाँ पे देखिए ये सी यू ओ में यहाँ पे देखिए कॉपर का अपचयन होगा तो यहाँ पे ऑक्सीजन चला गया, तो एक कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, ऑक्सीजन ऑक्सीजन फिर से लिख देता हूँ एक मिनट, जो ऑक्सीजन है वो क्या हो रहा है, गया, यानी ऑक्सीजन की यहाँ पे कमी होगी, ऑक्सीजन की कमी होगी, तो यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी होगी या फिर इलेक्ट्रॉन में वृद्धि होगी, ऑक्सीजन की कमी या फिर इलेक्ट्रॉन वृद्धि होगी, तो ये होगी अपचयन अभिक्रिया, ठीक है, अपचयन वाली कंडीशन यहाँ पे बनेगी, अपचयन कंडीशन, ठीक है, तो अपचयन वाली अभिक्रिया यहाँ पे बनेगी। तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए सी ए सी यू ओ में यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन की कमी हो रही है, ऑक्सीजन की कमी यहाँ पे होगी ना, ठीक है, ये सी यू बना बाद में तो ऑक्सीजन की कमी होगी, तो ये हो जाएगी अपचयन अभिक्रिया, यानी दोनों यहाँ पर रिएक्शन एक साथ हो रही है, इसको बोलेंगे ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रिया, या फिर इंग्लिश में से रेडॉक्स रिएक्शन भी कहा जाता है, रेडॉक्स रिएक्शन, ठीक है, रेडॉक्स रिएक्शन, ठीक है, आगे समझ में रेडॉक्स रिएक्शन क्या होती है, ये दोनों का एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे आपको बता दिया, ठीक है, ऑक्सीकरण और अपचयन का, ठीक है। अगला है दैनिक जीवन में रासायनिक अभिक्रियाओं के उदाहरण, यानी examples of chemical reaction in daily life, English में से बोलेंगे। तो संक्षारण इसमें, इसके अंतर्गत पढ़ेंगे हम, संक्षारण पढ़ेंगे, विक्रगंधिता यानी रेंडिसिटी, और सॉरी रेंडिसिटी नहीं, रेंसिडिटी, रेंसिडिटी है, इसको रोकने के उपाय हम देखेंगे, और फर्मेंट फर्मेंटेशन यानी किण्वन पढ़ेंगे, ठीक है, ये टॉपिक इसके अंतर्गत पढ़ेंगे किसमें हम, दैनिक जीवन में रासायनिक अभिक्रियाओं के उदाहरण के अंतर्गत। पहला है कोरोजन यानी संक्षारण, ठीक है, लोहा, चांदी, तांबा, किस किस में, लोहा, चांदी, तांबा आदि धातुओं से निर्मित वस्तुओं का अम्लों यानी एसिड्स, वायु या एयर इसको बोलेंगे, आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी।
किस किस का? लोहा, चांदी और तांबा आदि वस्तु से निर्मित आदि से निर्मित वस्तुओं का अम्लों, वायु एवं आर्द्रता आदि के प्रभाव से धीरे धीरे नष्ट होना संक्षारण कहलाता है। ये तीन तीन धातु से निर्मित यदि कोई वस्तु रहेगी, उनका यदि अम्ल, वायु और आर्द्रता की, आर्द्रता के प्रभाव से उनका धीरे धीरे नष्ट होता है, नष्ट होना शुरू हो जाता है या धीरे धीरे नष्ट होता है, तो वो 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 होगा संक्षारण। क्या होगा? संक्षारण, ठीक है, संक्षारण वो कहलाएगा, यानी कोरोजन इंग्लिश में बोलेंगे। ये ये धातुएं अपने चारों ओर के वायुमंडल के साथ रासायनिक क्रिया करके ऑक्साइड, हाइड्रोक्साइड अथवा सल्फाइड के मिश्रणों का निर्माण करती है। किसका निर्माण करेगी? ऑक्साइड, हाइड्रोक्साइड अथवा सल्फाइड के मिश्रणों का निर्माण करती है। एक एक करके इनके एग्जाम्पल हम देखेंगे, ठीक है। पहला यहाँ पे दिया गया है धातु अभिक्रिया यहाँ पे दी गई है, नहीं धातु को संक्षारण के अंतर्गत इसका प्रभाव हम देखेंगे और इनको रोकने की विधियाँ भी हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। पहला है लोहा। लोहा यानी एफ ई, एफ ई बोलेंगे आयरन, ठीक है, आयन या आयरन इसे बोलेंगे। यहाँ पे आयरन और किसकी यहाँ पे आ, किसके प्रभाव में यहाँ पे जो हो रही थी संक्षारण की अभिक्रिया, यहाँ पे हमने देखा था अम्लो, अम्लो, वायु और आर्द्रता, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए O2, यहाँ पे वायु, नमीयुक्त वायु, नमीयुक्त वायु में क्या क्या जाएगा, O2 और H2O, ठीक है। तो ये नमीयुक्त वायु है, इसके प्रभाव में ये हो रही है ये अभिक्रिया लोहे में, तो यहाँ पे बनेगा हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड, यानी इसको बोलेंगे जंग। तो जंग का रासायनिक नाम आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, hydrated ferric oxide, hydrated ferric oxide, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड ये होता है जंग का रासायनिक नाम, ठीक है। जो जंग लगती है ना लोहे में, यहाँ पे देखिए ये जो ये लोहे की चेन है यहाँ पे, इसमें जंग लगी हुई है, ठीक है, ये जंग लगी हुई है, ये ये वाली जो जंग लगी हुई है, इसको बोलेंगे हम क्या बोलेंगे, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड। इसका रासायनिक सूत्र क्या है, इसका रासायनिक सूत्र है यहाँ पे देखिए Fe2, यहाँ पे ये आ, संतुलित करते हुए यहाँ पे बताया गया है इस, इस अभिक्रिया को two F E, two F E two O three dot H two O, ठीक है। तो ये संतुलित रासायनिक अभिक्रिया के अंतर्गत यहाँ पे फेरिक, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड का यहाँ पे रासायनिक सूत्र ये है, ठीक है, F E, F E two O three H, H two O, तो ये है इसका जंग का ये सूत्र, ठीक है। इसका प्रभाव क्या होता है, इसके प्रभाव के अंतर्गत हम देखते हैं तो लोहे पर लाल भूरे रंग की परत जम जाती है, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा लाल भूरे रंग की परत यहाँ पे जम गई, ये लाल भूरे रंग की परत यहाँ पे जम गई, तो इसका प्रभाव के अंतर्गत ये होता है। और यहाँ पे इसको रोकने के उपाय विद्युत लेपन के द्वारा इसे रोका जा सकता है, लोहा एवं इस्पात निर्मित वस्तुओं पर जस्ते की परत चढ़ाकर इसे रोका जा सकता है, ठीक है। अगला है चांदी, चांदी की वस्तुओं पे यानी एजी, चांदी को हम बोलेंगे एजी, ठीक है।
सिल्वर और हाइड्रोजन सल्फाइड और ऑक्सीजन की यहाँ पे रिएक्शन होगी, हाइड्रोजन सल्फाइड और ऑक्सीजन की यहाँ पे रिएक्शन होगी। तो यहाँ पे कैसी रिएक्शन होगी, यहाँ पे देखिए four A G two H two S और ओ टू यहाँ पे रिएक्ट रिएक्ट करेंगे तो यहाँ पे बनेगा टू ए जी एस यानी सिल्वर सल्फाइड, काला रंग यहाँ पे प्राप्त होगा और यहाँ पे जल यानी टू एच टू यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। इसका प्रभाव इसका प्रभाव कैसे देखेंगे हम, चांदी पर काले रंग की परत जम जाती है, जो चांदी है, ठीक है, यहाँ पे चांदी में देखिए ये काले रंग की परत यहाँ पे जम गई, तो ये प्रभाव हो गया किसका, संक्षारण का, ठीक है। काली परत यहाँ पे जम जाती है। इसको मिश्र धातु का, का, का निर्माण करके इसे इस इस जो काली परत जो जम रही है इसको हम हम रोक सकते हैं, ठीक है, मिश्र धातु का निर्माण कर सकते हैं, ठीक है। अलॉय, इसका अलॉय कैसे बनती है आपको पता है ना, अलॉय अलॉयस अलॉयस या मिश्र धातु कैसे बनती है पता है ना। इसमें एक धातु होती है, ठीक है, धातु कॉमन रहेगी, धातु की अभिक्रिया हम धातु को हम मिक्स कर देंगे और धातु के साथ, ठीक है, या फिर धातु के साथ धातु और धातु को मिलाएंगे तो भी हम यहाँ पे क्या पाएंगे, अलॉय पाएंगे, या और धातु और अधातु को मिलाएंगे तो भी हम अलॉय पाएंगे। इस प्रकार से मिश्र धातु यहाँ पे बनती है। तो यहाँ पे मिश्र धातु का निर्माण करके ये कहा जा रहा है कि चांदी को चांदी पर काले रंग की परत जमने से बचाया जा सकता है, ठीक है। अगला है तांबा, तांबा को कॉपर बोलेंगे हम, ठीक है, copper copper plus carbon dioxide plus oxygen plus जल, तो ये नमीयुक्त वायु के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आएगी यहाँ पे, कार्बन डाइऑक्साइड, O two और एच टू, तो ये ये किसके अंतर्गत आएगी, नमीयुक्त वायु के अंतर्गत, ठीक है। तो कॉपर से इसकी रिएक्शन होगी तो ये बनेगा बेसिक कॉपर कार्बोनेट, यानी हरा रंग यहाँ पे प्राप्त होगा, इसका हरा रंग इस प्रकार मिलेगा। और इसका रासायनिक सूत्र होगा C U C O three dot, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, अब दिखेगा C U C O three dot C U H O H twice, O H twice, ठीक है, ये इसका रासायनिक सूत्र है। तो यहाँ पे देखिए इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, तांबे पर हरे रंग की परत यहाँ पे जम जाएगी। तो यहाँ पे देखिए तांबा है, तांबे पर ये हरे रंग की परत ये जम गई, ठीक है। पहले इस प्रकार से था, चमचमाता हुआ, विम बार से धुला हुआ या फिर एक्सपर्ट से धुला हुआ, इसके बाद फिर ये यूज यूज होता गया, यूज होता गया, संचारण हुआ इसका, तो यहाँ पे ये हरे रंग की परत इसमें जम गई, ठीक है। धातुओं की बाह्य बाह्य सतह पर पेंट, वार्निश, तेल, ग्रीस आदि स्नेहक स्नेहकों का लेपन करके इसको संचालित होने से बचाया जा सकता है, ठीक है। अगला है विक्रगंधिता यानी रेंसिडिटी, रेंसिडिटी, ठीक है। ये पढ़ेंगे हम वसायुक्त एवं तैलीय खाद्य पदार्थ यानी ऑयली फूड जो रहते हैं, ठीक है, वसायुक्त एवं तैलीय खाद्य पदार्थ यानी ऑयली फूड जब लंबे समय तक खुले वातावरण में रहते हैं तो वायु, प्रकाश, आर्द्रता यानी आर्द्रता या फिर जल इसे बोल सकते हैं, अथवा आर्द्रता या फिर अथवा जल अथवा जीवाणु के प्रभाव से उनमें दुर्गंध यानी ओडोर उत्पन्न होती है, दुर्गंध आने लगती है, ठीक है, जो मुख्यतः वसा अथवा तेल तथा ऑक्सीजन के मध्य एक जैव रासायनिक अभिक्रिया के कारण उत्पन्न होती है। इसे वसाओं का ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडेशन ऑफ फैट्स कहा जाता है।
ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस वाली कंडीशन में आप, आपने देखा होगा कि इसको यदि चिप्स, चिप्स को यदि खोल कर रखते हैं, खोल कर रखते हैं तो इसमें कुछ देर तक खोल कर रखें, दिन भर खोल कर रखिए तो शाम तक इसमें कुछ अजीब सी स्मेल आने लगेगी, ठीक है। तो मतलब जो टेस्ट रहेगा उससे अलग यहाँ पे स्वाद भी आने लगेगा, यहाँ पे विक्रगंधीयता का ये उदाहरण हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको जब खुले लंबे समय तक खुले वातावरण में रखेंगे तो किस किस की उपस्थिति में, वायु, प्रकाश, जल अथवा जीवाणु के प्रभाव से उनमें क्या होती है, दुर्गंध उत्पन्न होती है। इन वायु, प्रकाश, जल और जीवाणु, ठीक है, ये पूछा जा सकता है कि इनमें से किसके, इनमें से विक्रगंधीयता के अंतर्गत कौन सा प्रभाव नहीं है, ठीक है, इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है। वायु, प्रकाश, जल और, और जीवाणु, इस, इसका प्रभाव में क्या होता है, दुर्गंध यानी ओडर उत्पन्न होती है, जो मुख्यतः वसा अथवा तेली, तेल तथा ऑक्सीजन के मध्य एक जैविक रासायनिक अभिक्रिया के कारण उत्पन्न होती है। किस कारण होती है? वसा अथवा तेल तथा ऑक्सीजन के मध्य, तेल अथवा ऑक्सीजन के मध्य एक जैव रासायनिक अभिक्रिया यानी बायोकेमिकल रिएक्शन के कारण उत्पन्न होती है, ठीक है। इसे वस, वसाओं का ऑक्सीजन यानी, यानी ऑक्सीडेशन ऑफ फैट्स कहा जाता है। अब एक बात बताइए, किस किस को लगता है, लगता था, हालांकि आ, आप अभी तक तो वेल, वेल ग्रेजुएट और पढ़े लिखे हो गए होंगे, किस किस को लगता था कि ये चिप्स के पैकेट में हवा जानबूझ के भर के भर के दी, दी जाती ताकि चिप्स कम भरना पड़े, ठीक है, बताइए। <laughs> यदि ऐसा है तो ज़रूर कमेंट कमेंट करके बताइए कि कौन कौन सोचता था। मैं तो सोचता था, ठीक है, मैं यहाँ पे, यहाँ पे मना नहीं कर रहा कि मैं ऐसा नहीं सोचता था। पहले सोचता था कि ये, ये जो इसमें हवा भर के देते हैं तो ये चिप्स की मात्रा यहाँ पे कम करने के लिए हवा भर देते हैं, लेकिन उस टाइम में गलत था। अब उस टाइम जो दिमाग था उतना ज़्यादा डेवलप नहीं था और ये सारी चीज़ें पढ़े भी नहीं थे, तो ये सब सोचते थे। लेकिन क्या आप भी ऐसा सोचते थे? बताइए, अपने अनुभव यहाँ पे साझा कीजिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो यहाँ पे कुछ कारणवश इसमें हवा, हवा भरी जाती है, तो यहाँ पे देखेंगे हम क्यों यहाँ पे हवा भरते हैं। विक्रगंधीयता को रोकने के उपाय के अंतर्गत इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तेल एवं वसाओं को, आ, को तथा तैलीय खाद्य पदार्थों को, तेल एवं वसाओं तथा तैलीय खाद्य पदार्थों को वायुरोधी बर्तनों यानी एयर टाइट कंटेनर्स में रखना चाहिए। यही कारण है कि चिप्स के पैकेट्स के सामान्य वायु के स्थान पर कम सक्रिय नाइट्रोजन गैस भर दी जाती है। चिप्स के पैकेट जो इसके अंदर रहते हैं, ठीक है, इसके अंदर नाइट्रोजन गैस भर दी जाती है, इसलिए ये हमको फूले हुए दिखते हैं, ठीक है, ताकि ये इसमें विक्रगंधिता ना हो, यानी रेंसिडिसी, और ये एक शब्द मुझे बहुत परेशान कर रहा है, रें-, रेंसिडिटी, ठीक है, अंग्रेजी, ठीक है, रेंसिडिटी यानी विक्रगंधिता ना हो वहाँ पे, उस वो कंडीशन ना हो, इसलिए यहाँ पे क्या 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 भरी जाती है, नाइट्रोजन गैस। क्योंकि यहाँ पे देखिए यदि ऑक्सीजन यहाँ पे भरी जाएगी, ठीक है, ऑक्सीजन या फिर जो वायु यहाँ पे भरी जाएगी तो उसके, उसके उपस्थिति में तो हो रही है विक्रगंधिता, तो इसको ना भर के हम क्या भरेंगे, नाइट्रोजन गैस भरेंगे। तो वहाँ पे विक्रगंधिता से इसे रोक, रोक, रोकने के लिए यानी ख़राब होने से रोकने के लिए इसको इसके अंदर नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे इसमें इतनी, इतनी ज़्यादा गैस क्यों भरी जाती है, ताकि इसको लंबे समय तक चलाया जा सके, ठीक है। इसके विपरीत आपने देखा होगा कि इसको यदि खोल कर रखेंगे तो ये जल्दी ख़राब हो जाती है।
तेलों एवं वसाओं को सूर्य के प्रत्यक्ष प्रकाश से दूर ठंडे स्थान पर रखना चाहिए। वसायुक्त खाद्य पदार्थों में ऑक्सीकरण की दर धीमी करने के लिए ऑक्सीकरण रोधी पदार्थ यानी एंटीऑक्सीडेंट्स मिलाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स, ठीक है। अगला है फर्मेंटेशन, किण्वन, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। आप जब आप इसके उपयोग के बारे में जानेंगे तो आप हैरान रहेंगे कि इतनी इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे होती है। किण्वन एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? जैव रासायनिक प्रक्रिया है, जिसमें या जिसे सर्वप्रथम फ्रांसीसी रसायन विज्ञानी लुई पाश्चर ने प्रयोगों के माध्यम से समझा है। किसने समझा है? किण्वन की जो प्रक्रिया है उसको समझाया है लुई पाश्चर ने, ठीक है। वो वो थे फ्रांसीसी वैज्ञानिक, फ्रांसीसी रसायन विज्ञानी थे। किण्वन की प्रक्रिया में जटिल कार्बनिक यौगिक यीस्ट, जीवाणु आदि सूक्ष्मजीवों के द्वारा सरल कार्बनिक यौगिकों में विघटित हो जाते हैं। जो जटिल कार्बनिक यौगिक रहते हैं, यीस्ट, जीवाणु आदि आदि सूक्ष्मजीवों के द्वारा सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित हो जाते हैं। इसमें किण्वन में यीस्ट ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित कर देता है। ग्लूकोज से यहाँ पे ईस्ट, ईस्ट से यहाँ पे यहाँ पर रिएक्ट कराएं इसको तो एथेनॉल यहाँ पे दे देगा, ठीक है। तो इसकी ये रासायनिक अभिक्रिया यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे ग्लूकोज, ईस्ट और यहाँ पे ये एथेनॉल यहाँ पे मिल गया। Two C two H five O H, C two H five O H यहाँ पे एथेनॉल का फॉर्मूला होता है और यहाँ पे मिला कार्बन डाइऑक्साइड यानी टू सी ओ टू यहाँ पे मिल गए, ठीक है। तो ये होता है क्या किण्वन की, किण्वन के अंतर्गत क्या होता है? जटिल कार्बनिक यौगिक को यीस्ट, जीवाणु आदि सूक्ष्मजीवों के द्वारा सरल कार्बनिक यौगिकों में विघटित हो जाते हैं किण्वन के अंतर्गत, ठीक है। किण्वन का प्रयोग शराब अथवा अल्कोहल, ठीक है, बोला था ना बहुत ज़्यादा उपयोगी है, तो शराब अथवा alcohol, bread, biscuit, cake, pastry, दही, सिरका, ठीक है, सज्जन लोगों के लिए भी यहाँ पे काम किए हैं। <laughs> तो यहाँ पे देखिए ब्रेड, बिस्किट, केक, पेस्ट्री, दही, सिरका आदि के निर्माण में भी किया जाता है किण्वन का प्रयोग, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि जो किण्वन, किण्वन से के अंतर्गत जो शराबी रहते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा ये काम की है, ठीक है। और हालांकि इसके जो इंडस्ट्रियल यूज़ है वो भी है, तो हमारे लिए भी काम की है, ठीक है। तो I hope ये सारे टॉपिक्स आपको समझ में आए होंगे अच्छे से और पसंद भी आए होंगे। और यदि पसंद ना आए तो आप लेक्चर को डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन डिसलाइक क्यों किया है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यहाँ तक आपने लेक्चर को देखा है तो अपना फीडबैक दिए बगैर ना जाए, क्योंकि आपने यहाँ तक देखा है तो आपकी मेहनत लगी है और वीडियो को बनाने में हमारी मेहनत लगी है, तो इसका फीडबैक जरूर आना चाहिए। तो आप इसका फीडबैक देकर जरूर जाएँ। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जिन्हें इनकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता है। फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप यहाँ पे भी आप शेयर कर सकते हैं, टेलीग्राम, तो हर जगह इसको शेयर कीजिए ताकि अन्य लोगों का भी यहाँ पे फ़ायदा हो सके, ठीक है। और मैं आपको बता दूँ फिर से कि जो आ, बाकी जो लेक्चर्स है वो आपने देखा होगा कि वो आपको दिख नहीं रहे होंगे, यानी प्ले करने के बाद वो बता रहा होगा कि मेंबरशिप आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। मेंबरशिप आपको ज्वाइन करने के बाद आपको आपको तभी वो लेक्चर देखने को मिलेंगे। तो आप जो मेंबरशिप सबसे सबसे संबंधित जो जो भी आपके डाउट डाउट है आपके मन में, तो उससे संबंधित एक वीडियो बना दिया गया है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। आप उस लिंक की सहायता से जो ज्वाइन वाला जो भी जो जो भी यहाँ पे चल रहा है, ठीक है, जो भी यहाँ पे व्यवस्था की गई है ज्वाइन से संबंधित, ज्वाइन यानी मेंबरशिप लेने से संबंधित, उससे संबंधित यदि आपको देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दी गई है ज्वाइन से संबंधित जो वीडियो है उसकी, तो आप उससे संबंधित ये सारी ये सारे डाउट अपने जो भी है वहाँ पे दूर कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। यदि आप MPPSC और Vyapam संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लेकर आया है Free Live Class और Free Live Test. इसमें आपको इंस्टॉल करना होगा Unacademy का ऐप और आप लॉगिन होंगे अपने फ़ोन नंबर से या फिर ईमेल आईडी से। इसके बाद आपको गोल चूज करना होगा MPPSC और Vyapam, और फिर आपको स्पेशल क्लासेस यहाँ पे मिलने लगेगी और यहाँ पे enroll to free live class and get notification to attend them. इस प्रकार आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन भी इसके मिलने लगेंगे जो Free Live Class है उसके। आपको इसमें मौका क्या मिलेगा, आपको इसमें अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी मिलेगी इंटरेक्ट और लर्न करने की, किससे, टॉप एजुकेटर से जो कि एमपी के हैं। और Free Live Class के बारे में आपको बताऊं तो ये एक प्रकार का डेमो क्लास है, इसमें आप इंटरेक्ट और लर्न करते हैं लाइव क्लास में और आप, आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं पोल्स को और डाउनलोड कर सकते हैं नोट्स को, ठीक है। Free Live Test में आपको क्या मिलेगा, Free Live Test में ये ऑनलाइन लाइव टेस्ट होगा, इसमें आपका स्कोर हर टेस्ट के बाद बता दिया जाएगा और इसमें जो पेपर एनालिसिस होगा वो Free Live Class में होगा, ठीक है। इसके साथ ही आप अपने अटेम्प्ट जो है वो पोल अटेम्प्ट कर सकते हैं, लाइव चैट कर सकते हैं, हम डाउट्स वगैरह पूछ सकते हैं, क्वेश्चंस वगैरह यहाँ पर डाल सकते हैं, या फिर आपको इमेज पहुँचानी है क्वेश्चन का फॉर्मेट तो आप इमेज को अटैच करके यहाँ पहुँचा सकते हैं और PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं जो लेक्चर है उससे संबंधित। Free Live Test में और क्या फीचर आपको मिलेंगे, यहाँ पे मिलेगा आपको सॉल्यूशन को व्यू करने का मौका और साथ ही साथ आप इसमें एनरोल होंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलते जाएंगे जो भी इसमें नए अपडेट्स आएंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं यहाँ पे MPPSC की T20 series चलाई जाती है, यानी 20 मिनट में 20 क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं, इनको आपको अटेंड करना होता है और इसके आंसर इसके बाद बताए जाते हैं। और इस प्रकार यहाँ पे और जो एग्जामिनेशन है जैसे MPPSC, MP police constable, MP SI और एमपी जेल प्रहरी, इससे संबंधित भी यहाँ पे टेस्ट सीरीज चलाई जाती है। फ्री क्लास और प्लस क्लास में क्या फ़र्क है, यहाँ पे syllabus, practice test, PDF notes और डाउट सॉल्यूशन यहाँ पे लिमिटेड हो जाते हैं। और यहाँ पे यदि आप इसका प्लस subscription लेंगे तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको अनलिमिटेड मिलेगी।
और अभी Current Affairs Magazine यहाँ पे लाई जा रही है Unacademy के द्वारा, इसका नाम है वर्चस्व, और ये आपको मिलेगी प्लस subscription के साथ। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये मिल रहा है प्रैक्टिस क्वेश्चन सेक्शन, ये अभी जो नया फीचर है इसके अंतर्गत वो मिल रहा है। और ये आपके पसंदीदा बैच आप चुन सकते हैं, जिस भी बैच में आपको Enroll होना है, या आपके बहुत सारे बैच यहाँ पे दिए गए हैं जिससे जिससे आपको Enroll होना आप हो सकते हैं, ठीक है। और यदि आपको इन प्लस subscription में डिस्काउंट चाहिए तो आपको प्रोमो कोड यूज़ करना होगा sarkar10, sarkar10 promo code use कीजिए और अपना जो डिस्काउंट है वो यहाँ पे लीजिए और अपना subscription या एनरोलमेंट है वो यहाँ पे सुनिश्चित कीजिए।